पूरा एपिसोड देखने के लिए Z5 डाउनलोड करें पर विश्वास का एक दूसरे पर भरोसा हमारी अंडिस्टैंडिंग हमारा प्यार और हमारे भविश्य का इसमें से कुछ भी बच्चता हुआ मुझे दिखाई नहीं दे रहा है कि वीते दिनों में जो कुछ भी हुआ है ना डैंड मैं नहीं बुला पा रहा हूं से मैं उसे अपने दिमाग से कैसे निकालों मुझे नहीं समझ में आ रहा हुआ हुआ है अपने कहीं बार मीत की तरफ तारी की है आप आज अपने बेटे के परस्पेक्टिव से भी कुछ समझने की कोशिश कीचे वो जो पेंडराइ वाला किस्सा हुआ ना डैड तो मैंने और मीत ने एक दूसरे को वादा किया था कि ये बात कभी बाहर नहीं आएगी ताकि आप पर कोई आच ना सके लेकिन मीत ने मेने पीट पीछे वो पेंडराइव निकाल कर लैब टेस्टिंग के लिए थी आपको अरेस्ट होना पड़ा इस पूरे घर का महौल बदल गया चाच परेशानते चाचा को लेकर चाची परेशानती तेज भाई पूरे घर को लेकर परेशानते मौम की तब्यत खराब हो रही थी आप मुझे बताइए कि मैं इन सब चीजों को कैसे बुलाऊं डैड मेरी मानसिक्ता पे कोई असर नहीं पड़ेगा और ये सब किसकी वज़ा से कperform मोची प्रोढ में बहुत अच्छी यह बेकिन प्रोढ मोची की तरह नहीं पुलिस वाली कीन तरह से लगे उसको हर प्रोब्लम एक केस लगटा है जिसको सुझाने में वह सिर्ऽ अप्ला काइदा कानून मध्दे नजर नजती है उसके बाद किसका बरोसा टूट रहें औ किसकी बातों नहीं सुन रिये, किसको तकलीफ उच रही है, यह सब वो कुछ सुनती ही नही है, डाद, और यह होते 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 मैं अंधर से टूट चुका हूँ आप मुझसे पुछेंगे कि मेरी पतनी काय मैं नहीं बता पाँ लेकिन अगर अगर नगज से पूछेंगे ना इस सब इंस्पेक्टर कहा है, तो मुझे पता होगा तो मुझे पता होगा मैं खड़ा होता हूँ ना अपनी पतनी के आगे और जब मैं अपनी पतनी के आखों में आखें डाल कर देखता हूँ तो मुझे मेरी पतनी नहीं एक सब इंस्पेक्टर दिखाए देती है ता अरे ये क्या बगवास कर रहा है तू तो ये कैसे भूठ सकता है कि इस लड़की का दिल कितना साफ है